एयरटेल का फ़ोन लीजिए, सैमसंग का फ़ोन लीजिए, सैमसंग के फ़ोन में क्या होता है कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और हमारा वीडियो देख रहे होंगे। आज हम कंप्यूटर के बेसिक क्लास लेंगे, जैसे कि मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस और सीपीयू क्या होता है, क्या किसे कहते हैं, उसको सिंपल सा बताएंगे और सीपीयू का अंदर का पार्ट को हम डिफाइन करेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हमारा क्या दिया है, सबसे पहले हमारा यहाँ पर दिया है मॉनिटर। तीर के माध्यम से यहाँ पर दिखा दिया गया है कि मॉनिटर किसको कहते हैं, ठीक है, आप लोग इतना समझ सकते हैं। ओके, आगे देखते हैं लोग, हम लोग इसको मॉनिटर कहते हैं। जो भी हम कीबोर्ड के द्वारा काम करते हैं वो हमारा किस पर दिखाता है, मॉनिटर पर। ओके, और आगे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कीबोर्ड दिया है यहाँ पर नीचे, और इसको कीबोर्ड कहते हैं। जो तीर इधर किया गया है वो उसको कीबोर्ड कहते हैं। और इसको क्या कहते हैं, माउस, माउस कहते हैं। और जो भी हम क्या बोलते हैं, माउस को हम जिधर जिधर चाहिए उधर चला सकते हैं, जिस जिसको हमको दिखने को किस पर मिलता है, मॉनिटर पर हमारे। और हमारे कीबोर्ड के माध्यम से जो भी हम काम करते हैं वो मॉनिटर पे ही देखने को मिलता है। ओके, और यहाँ पर दिया है फ्लॉपी डिस्क। फ्लॉपी डिस्क होता है एक, ओके, वो हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। और आगे यहाँ पर देखते हैं हम लोग माइक्रोफोन, इसको माइक्रोफोन कहते हैं। माइक्रोफोन जो भी हम इसमें काम करते हैं उसको उसको हम बोल सकते हैं, बता सकते हैं। ओके, और यहाँ पर मेन जो पूरे कंप्यूटर का माइंड होता है वो किसको कहते हैं, सीपीयू को। ओके, सीपीयू को बोलते हैं। हमारा जो भी हमारे कंप्यूटर का माइंड होता है वो किसको किसको कहते हैं, एक मिनट रुक जाइए, सीपीयू को कहते हैं। सीपीयू को हम कहते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देखिए लोग सीपीयू को कहते हैं यहाँ पर। ओके, किसको कहते हैं हम, कंप्यूटर के पूरे कंप्यूटर के माइंड को सीपीयू को हम बोलते हैं। ओके, यहाँ पर जो दिया है प्रिंटर, प्रिंटर क्या होता है, प्रिंटर को हम बताते हैं। प्रिंटर ये होता है कि जो भी हम अपने कीबोर्ड के द्वारा मॉनिटर पर काम करते हैं उसको हम वायर के द्वारा प्रिंटर में भेजते हैं। प्रिंटर हमारा एक पेज के माध्यम से हमको निकाल कर देता है। ओके, यहाँ पर देखिए एक स्पीकर होता है, जो भी हम इसमें साउंड वाउंड बजाते हैं अपने कंप्यूटर में बजाते हैं, वो उसको गाना वाना बजाते हैं, वो क्या हमको कहाँ से सुनने को मिलता है, स्पीकर के माध्यम से, स्पीकर के माध्यम से। यहाँ पर होता है सीडी, सीडी जो कॉम्पैक्ट डिस्क इसका फुल फॉर्म होता है। ओके, सीडी देख लीजिए लोग कैसा होता है यहाँ पर। ओके, आगे देखते हैं लोग, आगे जो हम लोग सीपीयू के अंदर के पार्ट को डिफाइन करेंगे, सीपीयू के अंदर के पार्ट क्या होता है, कैसे काम करता है। ओके, देखिए अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने कंप्यूटर में क्या किसको कहते हैं, मॉनिटर किसको कहते हैं, कीबोर्ड किसको कहते हैं, माउस किसको कहते हैं, सीपीयू किसको कहते हैं, वो देखा। अब हम देखने वाले हैं कि अंदर के पार्ट कैसे काम करता है। ओके, अंदर के पार्ट कैसे काम करता है, अंदर के पार्ट को हम देखते हैं लोग, अंदर के पार्ट को जैसे कि यहाँ पर मेन दिया है, यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पे देखिए मेन पावर सप्लाई, जैसे पावर सप्लाई दिया है यहाँ पर, यहाँ पर लिखा है क्या, यहाँ पर, यहाँ पर जो लिखा है पावर सप्लाई, जो हमारे सीपीयू को पावर देता है, इलेक्ट्रिक देता है। क्या देता है, इलेक्ट्रिक, जिससे हमारा क्या पूरा कंप्यूटर चलता है। ओके ओके, यहाँ पर दिया है, यहाँ पर देखिए सीडी रोम, रोम ड्राइव, जो रोम ड्राइव होता है, जो यहाँ पर जो रोम ड्राइव दिया है, यहाँ पर एक मिनट, यहाँ पर जो रोम ड्राइव दिया है इरेज कर लेते हैं, इरेज, उसके बाद इसमें आ जाते हैं, जो हमारा रोम ड्राइव दिया है डीवीडी रोम ड्राइव। तो रोम का क्या होता है, रोम का फुल फॉर्म सीधा सा होता है रीड ओनली मेमोरी। जो भी हम इसमें काम करते हैं उसको क्या, उसको रीड करता है, ये क्या करता है, रीड करता है। तो एक तरह का ये मेमोरी हो गया। जैसे कि हम लोग फ़ोन में ही समझ लीजिए, फ़ोन में जैसे कि हम लोग मान लीजिए क्या आईटेल का फ़ोन है या सैमसंग का फ़ोन है, सैमसंग को फ़ोन को खोलते हैं तो क्या सैमसंग लिख के आता है, तो वो किसके काम, किसके माध्यम से आता है, रोम के माध्यम से। ओके, आई होप आप सब समझ गए होंगे। यहाँ पे देखिए हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दिया है मेन बोर्ड। क्या दिया है, मेन बोर्ड। मेन बोर्ड क्या होता है, मेन बोर्ड को हम देखते हैं लोग, मेन बोर्ड को हम लोग देखते हैं लोग, मेन बोर्ड को ही मदरबोर्ड बोलते हैं। मदरबोर्ड, मदरबोर्ड क्या होता है, मदरबोर्ड में ये होता है कि जो भी हमारे सीपीयू के अंदर छोटे-छोटे वायर लगे रहते हैं, वो क्या बोलते हैं, रैम, सीपीयू, हार्ड डिस्क, साउंड, ये जिस-, जितना दिया है सारा किस में होता है, लगा रहता है, मदरबोर्ड में रहता है, मेन बोर्ड में होता है, जो भी बोलिए। ओके, यहाँ पर आगे दिया है सीपीयू, सीपीयू दिया है हमारा सीपीयू। सीपीयू का क्या क्या होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। जो भी हम इसमें काम करते हैं उसमें क्या करता है, ये प्रोसेस करता है। क्या करता है, सीपीयू हमारा प्रोसेस करता है। यहाँ पर दिया है सीपीयू। ओके, ये सीपीयू हो गया, सीपीयू का पिक्चर नीचे दिया है, आप लोग देखकर समझ जाइए। ओके, यहाँ पर दिया है सीपीयू फैन। सीपीयू फैन जब भी हमारा सीपीयू हीट होता है उसको कूलिंग करने के लिए एक सीपीयू फैन लगा रहता है, एक, एक क्या बोलते हैं, पंखा लगा रहता है कि जब भी हमारा सीपीयू हीट होगा, काम करते करते ज़्यादा काम करते करते हीट हो जाएगा, उसको क्या करेगा, सीपीयू फैन चालू हो जाएगा और उसको क्या करेगा, हीट को कूलिंग कर देगा। ओके, आगे देखते हैं लोग यहाँ पर जो भी हमारा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सीपीयू फैन है एक। ओके, और ये होता है रैम। क्या होता है, रैम। रैम का काम क्या है, देखिए जैसे कि मोबाइल में भी होता है दो जी बी रैम, तीन जी बी रैम, चार जी बी रैम, वैसे ही सी पी यू में भी होता है दो जी बी रैम, तीन जी बी रैम और चार G B RAM, same to same होता है। ठीक है, आप जैसा कंप्यूटर या क्या बोलते हैं लैपटॉप लेंगे और वैसे ही इसमें क्या मिलता है, रैम मिलता है आपको। ओके, आगे यहाँ पर रैम का काम क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी इसका फुल फॉर्म होता है। और इसमें जो भी हम जितना से ज़्यादा, जैसे दो जी बी रैम है तो दो जी बी के माध्यम से उसके हिसाब से हम काम करेंगे, उससे ज़्यादा हम काम करेंगे तो क्या होगा, हमारा फ़ोन या लैपटॉप या कंप्यूटर हैंग करने लगेगा। ओके, ये होता है वीजीए कार्ड। एक वीजीए कार्ड होता है अंदर, जो जैसे कि ये होता है क्या, सीपीयू फैन की तरह ही होता है वीजीए कार्ड। ये हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे इसको, वीजीए कार्ड क्या होता है। ओके, यहाँ पर दिया है साउंड कार्ड। साउंड कार्ड क्या होता है, साउंड कार्ड जो भी हम जैसे यहाँ पर स्पीकर दिया है, यहाँ पर देखिए लोग स्पीकर दिया है, ये ये वाला स्पीकर दिया है, स्पीकर। तो जो भी हमारा स्पीकर का वायर लगा रहता है वो किसके कार्ड में लगा रहता है, साउंड कार्ड में लगा रहता है। ओके, इसमें लगा रहता है, साउंड कार्ड में लगा रहता है। और हार्ड डिस्क क्या होता है, हार्ड डिस्क को देख ले जाते हैं हम लोग। हार्ड डिस्क यहाँ पर दिया हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क का काम क्या होता है, हार्ड डिस्क का काम ये होता है कि जो भी हम फाइल उसमें अपने कंप्यूटर में लिखते हैं या पढ़ते हैं, जो भी डाटा एंटर करते हैं उसको क्या करते हैं, उसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद डायरेक्ट कहाँ जाता है, हार्ड डिस्क में चला जाता है। ओके, यहाँ पर दिया है री-, reader, reader all in one internal, reader all in one internal यहाँ पर दिया है। इसको क्या बोलते हैं, जो भी हम एक तरह का ये क्या बोलते हैं डीवीडी का तरह होता है, जो भी हम काम करते हैं इसको रीड करता है, पढ़ता है, उसी का एक भाग होता है, ठीक है, रोम का ही एक भाग है। ओके, थैंक यू, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।